एक टाइम था जब लोग भूत से ज़्यादा सेंसर बोर्ड से डरते थे अच्छी अच्छी मूवीज़ को पब्लिक से दूर किया है इन लोगों ने। लेकिन फिर आई एनिमल और पूरा गेम बदल के रख दिया। दस दिन में 700 करोड़, क्या फ़ायदा ऐसे ए सर्टिफिकेट का जब लोग फ़िल्म के पीछे पागल हो रहे हैं। बट दोस्त, ये लास्ट फ़िल्म नहीं है 2023 की जो अडल्ट सर्टिफिकेट के साथ रिलीज़ हुई है। एनिमल तो सिर्फ़ trailer था गुरु, असली वॉयलेंस आना तो अभी बाकी है। salaar का नाम सुना है, अगर जवाब ना है तो आप बहरे होगे क्योंकि सिनेमा की दुनिया में इससे बड़ी कोई दूसरी फ़िल्म बन नहीं सकती बॉस। इंडिया में सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाली फ़िल्म का एक्टर और दूसरी सबसे ज़्यादा पैसा छापने वाली फ़िल्म का डायरेक्टर एक साथ एक फ़िल्म में, बच्चे की जान लोगे क्या? लेकिन फिर आया salaar का trailer जिसने पब्लिक को बीच से डिवाइड कर दिया, एकदम फिफ्टी फिफ्टी, आधे इधर आधे उधर। गलत मत समझना दोस्त, सेम टू सेम ऐसा ही कुछ dunki के साथ भी हुआ है। trailer में लोगों को उतना मजा नहीं आया जितना वो सोच रहे थे। लेकिन ऐसा नहीं है कि salaar का हाइप खत्म हो गया है, बस फ़िल्म से एक्सपेक्टेशंस का लेवल थोड़ा नीचे गिर गया है। बट हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं और जब लड़ाई shahrukh khan से लड़नी है तो उनके स्टाइल में ही जवाब देना जरूरी है। जी हाँ, टीम salaar की तरफ से कुछ ऐसी चीजें पता चली हैं जो आपको हंड्रेड परसेंट कंफ्यूज कर देंगी। trailer सिर्फ धोखा था, असली गेम तो कुछ और ही है। पहली बात तो ये बता दूं आपको कि salaar का एक और trailer तैयार किया जा रहा है जो लगभग तीन मिनट का होने वाला है। पता तो ये भी चला है कि इस trailer में जो हमने देखा वो Prabhas का देवा अवतार था, लेकिन trailer 2 में salaar पहली बार सबके सामने आएगा। माने salaar के अंदर Prabhas का डबल रोल होने वाला है, शायद पापा बेटा ठीक जवान की तरह, और वहां एस आर के ने क्या कमाल किया था पूरी दुनिया जानती है। ये trailer 2 15 दिसंबर के आसपास आ सकता है, जिसके साथ फिल्म की एडवांस बुकिंग को ओपन कर दिया जाएगा। क्या जबरदस्त स्ट्रेटेजी लगाई है, पक्का बिजनेस। दूसरी कमाल की चीज़ ये है कि नॉर्मली जैसे साउथ में movie रिलीज से पहले बड़ा सा इवेंट करते हैं ना, वो प्री रिलीज इवेंट salaar के साथ नहीं होगा। और इसके पीछे का रीजन बड़ा मजेदार है क्योंकि डायरेक्टर prashanth neel अपनी फिल्म के बारे में कुछ भी रिवील नहीं करना चाहते हैं। तो बॉस, trailer देखकर मेरे जैसे लोगों को जो लग रहा था कि फिल्म में स्टोरी लाइन कहीं वही पुरानी घिसी पिटी टाइप की तो नहीं है, तो शायद हम लोग गलत साबित हो सकते हैं। salaar एक स्टोरी ड्रिवन फिल्म बताई जा रही है जिसमें काफी सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स को दुनिया से छुपा के एकदम सीक्रेट रखना चाहते हैं prashanth neel. अब यार kgf के साथ salaar का कनेक्शन हम लोगों का सबसे बड़ा ड्रीम वो तो नील साहब ने तोड़ दिया, तो फिर ये छुपा क्या रहे हैं, सवाल काफी इंटरेस्टिंग है। और भैया तीसरी चीज, Prabhas का ये नया वाला किलर लुक मुझे पूरे चार मिनट के salaar trailer से ज्यादा एक्साइटिंग और खतरनाक लग रहा है। वैसे बता दूं इस लुक का salaar से कोई लेना देना है नहीं वैसे, बल्कि ये Prabhas की दूसरी फिल्म कल्कि 2898 एडी से कनेक्टेड है। सबसे बड़ी शिकायत मेरी salaar टीम से trailer के बाद यही थी कि इतना नॉर्मल लुक कैसे पास कर दिया आपने Prabhas के लिए, क्योंकि Prabhas का जो इमेज है वो डोमिनेटिंग टाइप का है जिसपे ऐसा लार्जर देन लाइफ टाइप का पावरफुल लुक काफी सूट कर रहा है यार। लेकिन जब से ये trailer 2 में देवा नहीं salaar वाली थियोरी का पता चला है और फिर ये नया फोटो जब देखा मैंने Prabhas का, सच में salaar के लिए एक्साइटमेंट एकदम वापस आ चुका है। प्लस ये नई वाली न्यूज की फिल्म को अडल्ट सर्टिफिकेट के साथ पास किया गया है। सोचो सच में अगर salaar का कोई सीक्रेट लुक हमारे सामने आएगा जैसा फिल्म के ओरिजिनल पोस्टर्स में दिखाया गया था, और trailer 2 में कोई डायलॉग बाजी नहीं, सिर्फ वॉयलेंस वॉयलेंस और वॉयलेंस के दर्शन करवाए जाएं Prabhas के ऐसे खतरनाक लुक के साथ, बॉस एक मिनट में पूरा गेम बदल जाएगा और फिल्म का हाइप सांप सीढ़ी वाले गेम में सीधा 99 तक पहुंच जाएगा।
वैसे इंडिया से बाहर salaar की एडवांस बुकिंग्स ओपन कर दी गई हैं, जहां पे फिल्म ऑलरेडी काफी सारे रिकॉर्ड्स बना रही है। देखो दोस्त, इस बात में तो किसी को भी शक नहीं था कि Prabhas की फिल्म पैसा खूब कमाएगी, लेकिन इज्जत कमा पाती है या नहीं उसका जवाब दस दिन बाद मिलेगा। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.